तो आज इस वीडियो में उन्बॉक्सिंग रिव्यू करने वाले हैं कोस्को के सीवी 85 एडमिंटर जैकेट का जो ये पेर है इसकी तो गाइज इसकी हम उन्बॉक्स करेंगे रिव्यू करेंगे और देखेंगे कैसा ये पेर क्या आपको परशेज करना चाहिए है नहीं तो चलिए विदाउट वेस्टिंग अन्यमोर थाइम लेट्स केट स्टार्टेट है ये दोस्तों मैं अर्शित और स्वागात आप सभी का स्पोर्ट स्पोर्ट यूट्यूट यूट्यूट चैनल में तो दोस्तों इस वीडियो में उन्बॉक्सिंग करने वाले हैं इस कोस्क तो के बैंड्मेंटर रेकट का पहर है घृत सबसे पहले में बात करूं यहां पर कावर की क्वालिटी की तो एकदम थर्डग्लास कावर की क्वालिटी है इससे बेकार कवर शाय अधास तक मैंने नहीं देखा होगा आपने लाइफ में जितने महीं बेंड्मीन्ट परफिस कि हैं तो इसने तो यार काफी डी मोटिवेट कर दिया मुझे इसके कवर ने तो चलो खेर तो यह सिर्फ दिखाने के लिए शो आफ का कवर है एक दम थर्ड क्लास एक वर इसके लिए आप प्लीज रेकेट को मत जाना अगर आप कवर के साफ से देख रहे हो तो कवर तो यह मा बात करते हैं आप पर इन रैकेट की आप देख सकते होंगे एक रैकेट का यह जो पेर है और यह जो कवर तो खहर मान लो बेकारी है अब यह जो रैकेट है आपको तक्रिवन 600 रुपीज के आपको मिल जाते है अमजोन फुप कार्ट पे जिसके लिंक नीचर डिस्क्रिप् करें तो बस ऐसी ग्रिप आपको बताई होगा क्वालिटी ग्रिप में नहीं है बहुत ही जादा थोस सी ग्रिप है नाई जरा सी भी हलकी फोंपील हो रही है और गाईज अगर मैं अपीरियंस की बात करूं फर्स्ट लुक की भी तो आप देख सकते होंगे इतना कुछ खास मुझे नहीं लग रहा है राइट यह चीज है लेकिन अगें यह डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के प्लेयर है तो चलो पहले एक बार मैं जो है इसका वेट करके देखता हूं कि एक्चुली इस रैकेट का वेट है कितना हम वेट करने वाले हैं इस कोज को के CB85 रैकेट का सो यह मैंने इसको रखा है तो आप देख सकते हूंगे तकरीबन एक सो तीन ग्राम का जो है यह एक सेगन तो आप देख सकते होंगे तक्रीवन 103 ग्रैम जो है इस रैकेट का वेट है तो दोस्तों चलो एक बार से अब मैं तो दोस्तों चलो एक बार मैं से भार खेल के देखता हूं प्लेंग टेस्ट करके कि किस तरीकी का यह रैकेट है तो यहां पर फाइनली इस रैकेट से खेलने के बाद में मैं आपको बता सकता हूं कि एक तो यह जीतरी ग्रिप इसके अंदर दी गई है और ग्रिप में एक चीज है कि यह ग्रिप बहुत ठोसी है तो जैसे पकड़ते है ना इसको तो हाथ में धोड़ा ज्यादे दिर खेलने मैं आपको बता रहा हूं CB85 कोसको का अगर आप ठीक लेवल पे हैं और अगर आप तेज खेलते हैं हमारी तरह तो अगर आप इस रैकेट को खेलेंगे तो मुझे नहीं लगता यह तीन चाहर दिन से जादा चल पाएगा तो यह रैकेट अगर आप थोड़े वो ठीक से खेल हैं बस बैटमिंटन नाम के लिए वो लोग उनको ले सकते हैं क्योंकि हलकी शोट से टूटने वाले नहीं है और उससाब से ठीक भी है या फिर अगर आप किसी छोटे बच्चे के लिए लेना चाहते हैं तो भी आप ले सकते हैं बच्चों को गिफ्ट करना चाहते हैं तो आप इस पेर को purchase करके आराम से gift कर सकते हैं नीचे description में लिंक है लेकिन अपने personal use के लिए ये racket मैं बिल्कुल भी recommend नहीं करूँगा अगर आप थोड़ा भी ठीक खेलते हैं हाँ अगर छोटे बच्चे हैं या फिर आप किसी को लेकिन अगर आप थोड़े बड़े हैं और ठीक खेलते है तो बिल्कुल भी मैं इनको recommend नहीं करूँगा लेकिन अगर छोटे बच्चे हैं बच्चों को gift करना चाते हैं या किसी ऐसे को जो की ऐसी खेलते हो बिल्कुल slow motion म तो आप उनको ज़रूर से गिफ्ट में दे सकते हैं या फिर उनको ऐसे ही उनके लिए परचेज कर सकते हैं तो बस दोस्तों यही था रिविव हमारे इन कोस्को के CB85 बैट मेंटर डैकेट्स का मुझे उम्मीद आप सभी वडियो पसंद आयों कि पसंद आयों तो लाइक करें शेयर करें ऐसी इंपरन अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और चलिए मिलता हूं से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाया आए